चीन दुनिया भर में अपने अनोखे आविष्कारों की वजह से मशहूर है। अगर आप चीन में होंगे तो आपको वहाँ कुछ ना कुछ नया देखने को मिल ही जाएगा। वहाँ अजीबोगरीब तरीके से बनी इमारतें, बिल्डिंग और सड़कें आदि और भी बहुत कुछ जिनकी कोई हद नहीं है। चीन दुनिया का ऐसा देश है जिसके बारे में कुछ ना कुछ जानने के लिए लोग हमेशा से उत्सुक रहते हैं, चाहे वह उनकी संस्कृति हो या फिर उनका खान पान। आज मैं आपको चीन से जुड़े कुछ अनसुने अजीबोगरीब तथ्य बताने जा रहे हैं। चीन में जब सैनिक को ट्रेनिंग दी जाती है तो उसकी यूनिफॉर्म की कॉलर में पिन लगा दी जाती है ताकि वह अपनी गर्दन ऊपर ही रख सके। शाम सात बजे के समय ज़्यादातर चीनी लोग एक ही टेलीविज़न चैनल देख रहे होते हैं। चीन में स्वादिष्ट भोजन के नाम पर हर साल 40 लाख बिल्लियाँ खाई जाती हैं। चीन में तीन करोड़ लोग गुफा जैसे घरों में रहते हैं। यहाँ के ज़्यादातर लोगों का पसंदीदा शौक टिकटें इकट्ठी करना है। चीन में हर तीस सेकंड में एक ऐसे बच्चे का जन्म होता है जो जन्मजात दोष से प्रभावित होता है। यहाँ के लोग हर सेकंड में पचास हज़ार सिगरेट पी जाते हैं। इंग्लिश बोलने वाले लोग अमेरिका से ज़्यादा china में हैं। दुनिया में जितने सुअर हैं उनके आधे अकेले china में हैं। अगर आप हॉट एयर बैलून से धरती को देखने निकलेंगे तो china का shanghai शहर सबसे खूबसूरत नज़र आएगा। यहाँ एक लड़के ने सिर्फ आईपैड खरीदने के लिए अपनी किडनी बेच दी थी। china में हर साल 45 बिलियन चॉपस्टिक इस्तेमाल की जाती है। इनके लिए हर साल दो करोड़ पेड़ काटे जाते हैं। यहाँ के एक शख्स को 12 साल की सज़ा दी गई क्योंकि उसने आखिरी china बाघ को मारकर खा लिया था। china में कोई बिजनेस शुरू करने में सिर्फ अड़तीस दिन का समय लगता है। china में खुदकुशी की इतनी घटनाएँ होती है कि आपको नदी में से डेड बॉडी निकालने की भी नौकरी मिल सकती है। यह दुनिया का वो देश है जहाँ सबसे ज़्यादा पत्रकार और इंटरनेट इस्तेमाल करने वाले लोग जेल में बंद हैं। यहाँ इंटरनेट की लत से परेशान लोगों के इलाज के लिए कैंप भी है। दुनिया भर में अंडों को पानी में उबाला जाता है, लेकिन china में लड़कों के पेशाब में अंडे उबाले जाते हैं। china की आबादी इतनी ज़्यादा है कि अगर कह दिया जाए एक लाइन बना के चलो तो यह लाइन कभी ख़त्म ही नहीं होगी। यहाँ beijing की हवा में प्रदूषण इतना है कि सांस लेने से होने वाला नुकसान दिन में 21 सिगरेट पीने के बराबर है। तीर कमान का उपयोग भी सबसे पहले china में ही किया गया था। 2010 में china की shanghai सिटी में 100 किलोमीटर लंबा ट्रैफिक जाम लगा था। यह जाम 12 दिनों तक रहा था। दुनिया का सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल चीन में है, पर यह मॉल 2005 तक निन्यानवे प्रतिशत खाली था। यहाँ अमीर लोग अपने बदले दूसरों को जेल भेज सकते हैं। 2025 तक न्यूयॉर्क जैसे china में 10 शहर होंगे। 1400 साल पहले दुनिया की पहली पेपर मनी china में बनाई गई थी। यहाँ चिड़िया के घोंसले से बनाए गए सूप की सबसे ज़्यादा मांग है। जिस घोंसले का इस्तेमाल इस सूप के लिए होता है वो करीब डेढ़ लाख रुपए प्रति किलो की दर से बिकता है। अमेरिका की इतनी आबादी नहीं है जितने china में सेल फोन हैं। दूसरे देशों में पढ़ाई करने गए दस चीनी छात्रों में से सात कभी वापस नहीं लौटते। china में साल 2009 से ही फेसबुक, ट्विटर और the New York times बंद है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।